Hello everyone, very good morning. मैं अंजलि पांडे आप सभी का agriculture and GK e learning platform पे स्वागत करती हूँ। I welcome you guys on agriculture and GK. So आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं आपका AFO का जो मेंस का पेपर हुआ है, ठीक है। तो जो आपका मेंस का पेपर हुआ है उसके जितने भी आपके क्वेश्चंस थे, देखिए पेपर जो आपके सामने लाया गया वो मेमोरी बेस्ड है, तो लैंग्वेज में थोड़ी डिफरेंस हो सकती है। जैसे कि इस बार का जो क्वेश्चन था वो आपके क्वेश्चन सिंपल थे, लेकिन जो उसका फ्रेमवर्क था, जो उसका फॉर्मेशन था, उसकी जो लैंग्वेज दी हुई थी वो काफ़ी डिफिकल्ट थी। तो जितने भी क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं उसके ऑथेंटिक आंसर की मैंने कोशिश किया कि सर्च करके आपके सामने मैं लेके आऊँ, ठीक है। तो जितने भी आपके आंसर्स हैं वो आप एक बार चेक कर सकते हो, और कोई करेक्शन होता है तो you can pin the comment in the comment box, okay. तो सेशन स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि अगर आपने अभी तक agriculture and GK एप्लीकेशन को अब तक इंस्टॉल नहीं किया है तो please do install agriculture and GK application in your Android phone via Google Play Store, क्योंकि इसके अंदर आपको प्रोवाइड किए जाते हैं various courses regarding your examination, test series provide की जाती है, स्टडी मटेरियल प्रोवाइड किया जाता है, फ्री क्लासेस प्रोवाइड की जाती है, free quizzes, ICER e notes provide किया जाता है, डिटेल्ड सिलेबस और आपके न्यू अपडेट्स जो हैं वो प्रोवाइड किए जाते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और जो यूट्यूब पर क्लासेस लगती है उनकी नोट्स भी अवेलेबल हो जाती है। तो देर ना करते हुए इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करें और अपने प्रिपरेशन जो है वो कंटिन्यू करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल यानी कि agriculture & GK को यूट्यूब पर सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe our channel on YouTube and also press the notification bell, ताकि जब भी हमारा सेशन लाइव हो तो आपको प्रॉपरली नोटिफिकेशन मिल जाए एंड आप क्लास जो है क्लास का बेनिफिट उठा सकें। रिगार्डिंग अ कोर्स एक इन्फॉर्मेशन है आपके लिए कि अगर आप IBPS AFO preliminary exam के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो एक फाउंडेशन कोर्स है आपके लिए, जिसमें आपको मिल जाएंगे live and recorded classes, class notes, e book based on the syllabus, full length test series, doubt clearing sessions. और इसकी जो कॉस्ट होगी वो सिर्फ टू थाउजेंड रुपीज़ है, यानी कि दो हज़ार के मिनिमल कॉस्ट पे आप अपना IBPS AFO का प्रीलिम्स एग्जामिनेशन जो है वो क्वालिफाई कर सकते हैं। उसके लिए फाउंडेशन कोर्स है, एप्लीकेशन पे आपको लाइव और रिकॉर्डेड वीडियोस जो है वो अवेलेबल हो जाएंगी। अगर फर्दर कोई इंक्वायरी हो तो यहाँ है हमारा हेल्पलाइन नंबर जो है आपका nine four seven three eight two six seven six five, you can call on this number also. तो starting with the first question, तो पहला क्वेश्चन क्या था कि पार्चुरेशन प्रोसेस जो था आपका पूछा गया था कि रैबिट के अंदर पार्चुरेशन प्रोसेस क्या है। ऑप्शन में था फरोइंग, लैम्बिंग, किडिंग, कार्विंग और किंडलिंग, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा। अगर आप फरोइंग की बात करें तो फरोइंग किसमें होती है, पिग में होती है। लैम्बिंग की बात करें तो लैम्बिंग किसमें, शीप में होती है। किडिंग किसमें होती है, गोट में होती है। कार्विंग किसमें होती है, काउ में होती है। तो फाइनली आपका आंसर क्या होगा, किंडलिंग, ठीक है। Kindling will be the right answer for this question, okay.
अगला क्वेश्चन है आपका maize, maize sown in monsoon and rabi. तो आपको पता है कि मेज को जो आप मानसून कह लो या रबी में कह लो, तो आपको क्या करना है, उसको जो है आपको वाटर लॉगिंग सिचुएशन से बचाना है। तो अगर आप उसको वाटर लॉगिंग सिचुएशन से बचाना है तो आप फ्लैट बेड में तो बिल्कुल करेंगे नहीं। कन्वेंशनल मेथड में वही होता है कि कोई भी ज़्यादा आपको, अ, एडवांस प्रैक्टिसेस, एग्रोनॉमिकल प्रैक्टिसेस आप अप्लाई नहीं करते हैं। फरो के अंदर तो पानी आपका लॉक्ड ही रहता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा growing on the sides of ridges, यानी जो आपका रिज और फरो होता है इस त-, तो यहाँ आपके रिजेस के अ, अलोंग आप क्या कर सकते हैं, आप मेज को अगर ग्रो करेंगे तो वो आपका सही मेथड होता है अगर वो मानसून या रबी सीजन में आप उसको ग्रो करते हैं तो। यहाँ अगला क्वेश्चन पूछ रहा है breed related to Himachal Pradesh have hairs on the skin. ठीक है, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि यहाँ पे आपके जो जितने भी, अ, गोट की ब्रीड से वो दी गई हैं, तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन है गड्डी, बारबरी, मारवाड़ी, सिरोही या फिर नेल्लोर। तो हिमाचल प्रदेश या जम्मू कश्मीर भी आपका ऑप्शन में दिया होगा। देखिए जो क्वेश्चंस यहाँ पे हैं वो मेमोरी बेस्ड है, तो हो सकता है कि इसका जो मेन आंसर जो एग्जाम में आया हुआ है उसमें वर्ड्स कुछ और होंगे, बट यहाँ पे जो आपका राइट आंसर था वो गड्डी था। ठीक है, Gaddi will be the right answer. ठीक है, यहाँ पे अगला क्वेश्चन आपका क्या रहा है, cylinder and concave together makes the threshing unit. It separates the grain from the crop and remove grains from the straw. Which type of thresher is being is used beater type cylinder for this job? तो आपका ये पूरा का पूरा क्वेश्चन दिया हुआ था, तो इसमें आपको पूछा जाता है कि किस टाइप का आपका सिलेंडर जो है इस थ्रेशर में यूज किया गया है। तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा आपका हैमर मिल टाइप सिलेंडर। ठीक है, hammer mill type cylinder will be the correct answer for this question. अगला क्वेश्चन आपका पूछा गया है impact of reel index in the header loss of paddy and performance of combined harvester. तो इसमें आपका रील इंडेक्स पूछा गया है, तो उसका रेंज कितना है मिनिमम लॉस का, तो वहां पे आपका राइट आंसर होगा 1.25 टू 1.50। ओके, सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is an amide fertiliser. देखिए यूरिया से क्वेश्चन लगभग हर बार ही आपके एग्जाम में पूछ लेता है। ठीक है, तो इसके पहले जब जो आपकी प्लस की क्लासेस होती थी उसमें भी मैंने आपके नाइट्रोजनस फर्टिलाइजर्स जो होती हैं उनका क्लासिफिकेशन आपको प्रॉपरली बताया था। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, urea will be the correct answer. अगला क्वेश्चन पूछ रहा है quincunx system of planting have how much times more plants than square system. तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो आपका जो, अ, हैंडबुक ऑफ हॉर्टिकल्चर, देखिए जनरली आपका 1.5 टू 2 भी कहीं कहीं आपका ऑप्शन दिया है, लेकिन अगर स्टैंडर्ड आंसर हम देखेंगे तो वहां पे आपका स्ट्रेट अवे लाइन लिखी हुई है हैंडबुक ऑफ एग्रीकल्चर के अंदर कि आपका क्विंकस सिस्टम के अंदर स्क्वायर का स्क्वायर सिस्टम के लगभग डबल होती है आपकी क्रॉप, तो कितना आपका 2 टाइम्स होगा, यानी कि 2 will be the correct answer. Okay, अगला क्वेश्चन है not a statutory board setup under ministry of commodity. तो आपको बताना है कि इसमें कौन सा आपका स्टैट्यूटरी बोर्ड नहीं है, ठीक है। Tea board, coffee board, rubber board, spice board या फिर कार्डमम बोर्ड। तो आप वो समझ सकते हैं कि tea board, coffee board, rubber board और स्पाइस बोर्ड ये सारे आपके स्टैट्यूटरी बॉडीज हैं, पर जो आपका कार्डमम है यानी इलायची, वो तो आपके स्पाइसेस के अंदर ही आता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा कार्डमम बोर्ड। ऐसा कोई अलग से बोर्ड नहीं, ये आपके स्पाइसेस बोर्ड के अंदर ही आता है, ठीक है। अब यहाँ कह रहा है the secretory organ of silk worm which is located where the midgut and hindgut meets. तो आपका जब ये क्या रहता है कि जहाँ पे आपका मिडगट हाइंडगट मीट करता है तो वो तो एक ही जगह है, आपको ही पता है। और ऐसे भी अगर आपका सिक्रेटरी ऑर्गन अगर आप कहें कि क्या बोलते हैं सिल्क वॉर्म के अंदर क्या होता है, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, माल्फीजियन ट्यूब्यूल्स। ओके, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है आपका जीएनआरएच जो आपका हार्मोन होता है ये आपके किस ऑर्गन से रिलीज होता है, ठीक है। तो ये आपका रिलीज होता है किससे, आपके हाइपोथैलेमस से, ठीक है। अगर ऑप्शंस हो सकता है एग्जाम में आपके अलग दिए हो, बट इसका राइट आंसर जो होगा वो आपका हाइपोथैलेमस होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है type of silviculture system which can regenerate to through seeds and majority have long life. यानी कि अगर सीड से आपका कल्टीवेट, अगर आप कोई सिल्वीकल्चर यानी कि फॉरेस्ट को जनरेट कर रहे हैं तो वो कौन सा होगा, आपका हाई फॉरेस्ट सिस्टम होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है एम्प्टी बैरल्स, प्लास्टिक कंटेनर्स और styrofoam body can be used for the purpose of, यानी कि आपका, आपको पता है कि जो आपके लेक्स होते हैं, वाटर बॉडीज होते हैं, उसमें जो आपके एम्प्टी जो बैरल्स होते हैं, आपके कैंस होते हैं, उनको किसके लिए यूज किया जाता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा फ्लोटिंग, ठीक है। जनरली आप नॉर्मली भी आप देख सकते हैं कि आपके जो वाटर बॉडीज होती है उसमें आपके बोट्स लगाए ताकि आप उस पर आराम से जो है उस पर जो है ट्रैवल कर सके। तो मेनली उसका राइट आंसर क्या होगा, floating will be the correct answer here. अगला क्वेश्चन होगा ब्लू कलर के आपने सिलेंडर्स देखे होंगे जो पड़े होते हैं आपके वाटर बॉडीज के अंदर, है ना। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है during drying some part of the wood may dry rapidly while some may not. Because of this improper drying shrinkage of wood occurs, this result in defects is called. तो आपको पता है कि कभी कभार आपके वुड जो होते हैं वो जल्दी आपके सूख जाते हैं, कभी कभार आपके जल्दी सूखते नहीं है। तो ये आपका जो इम्प्रॉपर ड्राइंग का जो सिस्टम होता है इसकी वजह से क्या होता है कि आपकी जो वुड्स के अंदर एक तरह का कोलैप्स जो है वो आपको देखने को मिलता है। तो here the right answer will be collapse. अगला पूछ रहा है कि आपका सैंडी सॉइल के अंदर आपका सैंड परसेंटेज कितना होता है। तो अराउंड 80 टू 85% आपको सैंड परसेंटेज देखने को मिलेगा, बट यहाँ पे जो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग आपका राइट आंसर होगा 80। ओके, अगला पूछ रहा है a destructive polyhedrosis disease of silkworm that is related to wilt and is marked by spotty yellowing of the skin and internal liquefaction is called also called as jaundice. तो आपको ये बताना है कि ऐसा जो सिम्टम्स होता है आपके सिल्क वॉर्म में किस डिजीज के होने की वजह से होता है। आपका ऑप्शन है पेब्राइन, ग्रासेरिस, फ्लैशरी, एस्परजिलोसिस या फिर नन। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर जो होगा वो होगा बी, दैट इज ग्रासी ग्रासरीज, ठीक है, grasseries will be the correct answer for this question. अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि आपका बेबी कॉर्न जो होता है वो किस स्टेज में आपको हार्वेस्ट करना होता है। तो baby corn is harvested in which stage. अगर आप देखें तो बेबी कॉर्न जो होता है वो आपका जो है बहुत ही सॉफ्ट स्टेज में, यानी कि बहुत ही छोटे स्टेज में आपका रिमूव कर लिया जाता है। तो बिफोर सिल्किंग तो ये हो ही नहीं सकता, क्योंकि बिफोर सिल्किंग तो आपकी कॉफ फॉर्मेशन ही नहीं होगी, है ना। तो ये आपका जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा आफ्टर सिल्किंग, ठीक है, आफ्टर सिल्किंग या बिटवीन द मिल्किंग स्टेज आप कह सकते हो, ठीक है। तो सिल्किंग के बाद जो आपका कॉप जो छोटा सा कॉप आपका फॉर्मेशन होता है उस वक्त ही जनरली आपका बेबी कॉर्न जो है वो हार्वेस्ट कर लिया जाता है। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन बहुत ही ईजी था, लोग देखते ही इसका आंसर कमेंट कर दिए होंगे, ठीक है, आपका आंसर आपने टिक कर दिया होगा एग्जाम में। तो काफी सिंपल क्वेश्चन था जो था आपका red delicious is the variety of which fruit. तो रेड डिलीशियस किसकी वैरायटी है आपको ये बताना था, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा, एप्पल होगा, ठीक है। एटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, the length of oestrus cycle of sheep is. तो देखिए बहुत ही आपका जो ऑप्शंस था वो बहुत ही जनरलाइज ऑप्शन था, सॉरी बहुत ही स्पेसिफिक अगर आप देखते हैं, ठीक है, एकदम करेक्ट आंसर तो आई don't think कि uh, मतलब किसी ने मार्क किया होगा, बट यहाँ पे जो आपका right answer according to option था वो आपका फिफ्टीन टू एटीन डेज को ही कंसिडर किया जा रहा है, ठीक है। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, among the following which is the component of knowledge communication system, यानी के सी एस सिस्टम के अंदर आपका कौन सा कंपोनेंट होता है। तो एक्सटेंशन एजुकेशन के अंदर आपको पता है कि जब भी आप कोई भी चीज़ आप फॉरवर्ड करते हैं तो आपका मेजर सोर्स का जो उसको रिसीव कर रहा है, तो किसी भी नॉलेज को रिसीव करने कितना जितना भी एक्सटेंशन का वर्क हो रहा है उसका रिसीवर कौन है, फार्मर, ठीक है। और बाकी एग्जीबिशन हो गया, न्यूज़पेपर हो गया, गवर्नमेंट एजेंसीज हो गई, यूनिवर्सिटीज हो गई, ये सारे तो मोड है, है ना, मोड है आपके किसके, नॉलेज कम्युनिकेशन सिस्टम के। लेकिन अगर आप कंपोनेंट्स की बात करें तो फार्मर हो गया, ठीक है, सेंडर हो गया, ठीक है, वो आपके जो आपका कंपोनेंट होता है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा फार्मर। मेनली आपको किसको फोकस करना है, फार्मर को, उनके बिहेवियर में आपको चेंज लाना है, उनका जो है आपका ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस है उसको इम्प्रूव करना है। तो नॉलेज कम्युनिकेशन सिस्टम के अंदर आपका मेजर कंपोनेंट जो होगा वो फार्मर होगा, ठीक है। अगला क्या रहा है कि आपका which secondary tillage operation is used for breaking of clods and pulverization of soil. तो आपको बताना है कि कौन सा ऑपरेशन आप यूज करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता है इजी क्वेश्चन है आपका, harrowing will be the correct answer.
अब देखिए ये question, UFRA disease in rice is caused by, ठीक है, बहुत सारे जो बहुत बार ही रिपीटेडली ये क्वेश्चन जो है आपको इजीली आपने टिक कर दिया कि बैक्टीरियल वायरस और फंगल डिजीज तो है नहीं, it is caused by nematode. और निमेटोड कौन सा आपका, डिक्टिलेंचस ऑगस्टस जो आपका निमेटोड होता है, उसकी वजह से आपकी उफरा डिजीज जो होती है वो राइस में अकर होती है, ठीक है। अब यहाँ कह रहा है the term used to define the variation derived from any form of the cell और tissue culture is known as. तो आपको बताना है कि अगर आप किसी भी सेल के अंदर आप वेरिएशन ला रहे हैं टिश्यू कल्चर के द्वारा, तो उसको आप क्या कहेंगे। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा, सोमा क्लोनल वेरिएशन। मेनली आपके सेल्स के अंदर जो होता है, सोमैटिक सेल्स के अंदर आपका जो चेंजेस आता है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा सोमा क्लोनल वेरिएशन। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है acidic soil does not contain the property. तो आपको ये बताना है कि इसमें से कौन सी प्रॉपर्टी जो है वो एसिडिक सॉइल के अंदर देखने को नहीं मिलेगी। तो यहाँ हम देखेंगे आपका चार पांच ऑप्शन, चार ऑप्शन जो हैं आपके, यानी कि लेस देन 0.1 सैलिनिटी, आयरन और एल्यूमिनियम का अकुमुलेशन, कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी लो होती है, बेस सैचुरेशन लो होता है, पीएच भी लो होता है। तो यहाँ देखिए एसिड सॉइल तो फॉर श्योर पीएच तो आपका लो होगा ही, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सारे, यानी कि ये जो तीन ऑप्शन हैं, कैटायन एक्सचेंज कैपेसिटी कम होती है, बेस सैचुरेशन कम होता है, आयरन एल्यूमिनियम का एक्युमुलेशन होता है, पीएच कम होता है, ये सारे सही है एक्सेप्ट फर्स्ट, जो कि आपकी सैलिनिटी जो आपको बता रहा है 0.1 से ज़्यादा है वो आपका बता रहा है, ठीक है। तो ये आपका इनकरेक्ट है, ये प्रॉपर्टी नहीं है एसिडिक सॉइल की, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है little leaf of brinjal is transmitted by. जब भी आपको वायरल डिजीज पढ़ाई जाती है तो मेनली उसमें आपके वायरस का नाम कभी नहीं पूछता है, किस वेक्टर से वो ट्रांसमिट होते हैं उससे ही हमेशा रिपीटेडली हर ईयर AFO के अंदर आपने देखा होगा कि एक क्वेश्चन आपके वायरस के वेक्टर से फॉर श्योर रहता ही है, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका आंसर है वो क्या, aphid, plant hopper, thrips, bird या फिर नन। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, प्लांट होपर, जो कि आपका हिस्मोनस फाइसिस्टिस है, ठीक है। तो plant hopper will be the correct answer, जो आपका little leaf of brinjal transmit करता है। अगला क्वेश्चन पूछा था आपका बोटानिकल नेम ऑफ साल, साल का बोटानिकल नेम पूछा था। तो यहाँ पे आपका देखिए आंसर नंबर जो इसका आंसर होगा वो ए होगा, Shorea robusta will be the correct answer, ठीक है। अब यहाँ एक क्वेश्चन, ये भी एक बहुत ही कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, ठीक है। What is the critical time period for the day light in long day plants. जो आईबीपीएस में आपके ऑप्शंस दिए गए थे, जो आपके जितने भी सोर्सेज से पता चला है, ठीक है। तो जो जनरली आपका जो होता है कि 12 डेज से, मतलब 12 डेज के से जो ज़्यादा आपको 12 डेज तक का जो डे लाइट मिलता है उसको आप लॉन्ग डे कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम देखेंगे 14 से 18 जो आपका ऑप्शन दिया हुआ है, 18 आवर्स तो आपका देखिए बहुत ही स्पेसिफिक अगर आप देखें तब पॉसिबल है कि इतना आपका लॉन्ग डे टाइम आपके प्लांट्स को मिल सकता है, ठीक है। अगर आप आर्टिफिशियल सोर्सेस लगाते हैं तब जनरली आपका ऑप्शन जो होता है वो 12 टू 14 के बीच में होना चाहिए। 12 टू 14 आवर्स के बीच में जो होता है मेनली लॉन्ग डे जो आपकी क्रॉप्स होती हैं उनका क्रिटिकल टाइमिंग होता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप मैंने आपका 12 टू 10 टू 12 आवर्स लिखा है, मे बी एग्जाम में आपका 14 टू 18 आवर्स भी कंसिडर किया जा सकता है। इन दोनों ऑप्शंस में फिलहाल कंफ्यूजन है क्योंकि मेजरली जो ऑप्शन होना चाहिए वो 12 टू 14 के बीच में होना चाहिए, 12 टू 16, 14 16 आवर्स ऐसा कंसिडर हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए मेजरली देखिए अगर 18 आवर्स आपको लाइट दिया जा रहा है तो उसके लिए कोई आपका आर्टिफिशियल सोर्स ही इंपॉर्टेंट होगा। देखिए 18 आवर्स ऑफ डे लाइट ये प्लांट्स को मिले ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता। तो यहाँ पे देखिए मेनली ऑप्शन जो होता है वो ten to twelve to fourteen hours होना चाहिए, बट अकॉर्डिंग टू this जो मैंने एलिमिनेट किया वो आपका टेन टू ट्वेल्व है। अब हो सकता है आईबीपीएस में आपका 14 टू 18 जो है वो कंसिडर किया जाए, ठीक है। अगला क्वेश्चन क्या है, 27 number question, the process of shrinkage of uterus of the cow after birth and expansion and relaxation of mammary gland is called as, ठीक है। देखिए इसका ऑप्शंस जो हैं वो ऑप्शंस आपके हो सकता है यही स्पेसिफिक ना हो, बट जो उसका सही आंसर है, ठीक है, जब आपके काउ के अंदर से जो आपके काउ जो अपना आपके बेबी को बर्थ देती है उसके बाद जो उसके यूट्रस में श्रिंकेज होता है और एक्सपेंशन होता है, फिर वापस से आपका उसका मैमरी ग्लैंड रिलैक्स हो जाता है, वो जो प्रोसेस है उसको आप यूट्रस इन्वोल्यूशन कहते हैं। तो आपका involution will be the correct answer, ठीक है, यहाँ पे। और अगर हो सकता है इसमें कुछ और ऑप्शंस भी हो आपके other than this, but correct answer की अगर हम बात करेंगे तो आप करेक्ट आंसर इन्वोल्यूशन होगा, uterus involution will be the correct answer for this question. अब अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, goat found in Himalayan region both male and female have short horns, the ear are long and drooping. तो इसका जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका देखिए हिमालयन रीजन के अंदर है, जैसे आप जम्मू कश्मीर की बात कर लें, आपका हिमाचल प्रदेश हो गया, तो वहां पे आपका करेक्ट आंसर होगा गड्डी will be the correct answer, ठीक है। अगर आपको लगता है कि इनमें से कोई भी क्वेश्चंस आपको लग रहा है कि इसका जो है फ्रेमवर्क गलत था या फिर कुछ और तरीके से पूछा गया था, देखिए क्योंकि जो स्टूडेंट्स है वही बता सकते हैं कि एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे कैसे गए थे, ठीक है। वेरियस सोर्सेज के बाद पूछने के बाद ही जनरली आपका ये क्वेश्चन जो है वो फॉर्म किया गया है। तो अगर आपको लगता है कि कोई सही तरीके से क्वेश्चन फ्रेम किया गया था या कोई और ऑप्शंस थे तो you can comment after this class, okay, आप बता सकते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए आपके लिए एक कोर्स है, उसके बारे में जान लेते हैं। तो अगर आप एमएससी एग्रीकल्चर एंट्रेंस एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो उसके लिए है आपका एक फाउंडेशन कोर्स जिसमें आपको प्रोवाइड किया जा रहा है daily live classes, study material, Question bank, previous year question papers मिल जाएंगे आपको, टेस्ट सीरीज मिल जाएगी, गाइडेंस और इवेल्युएशन मिल जाएगा। और इसकी जो प्राइस है वो आपकी सिर्फ थ्री थाउजेंड रुपीज़ है और वैलिडिटी आपकी वन ईयर की रहेगी। श्योर शॉट आपका सिलेक्शन बैच है। अगर आप स्टेट एमएससी एंट्रांसेस, किसी भी स्टेट एमएससी एंट्रांस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, शुआट्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, सी यू ई टी के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, अदर एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, तो उन सारे एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए एक श्योर शॉट रिफाइंड कंटेंट जो है आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। तो अगर आप इस कोर्स में एनरोल करना चाहते हैं, if you want to prepare for MSc entrances, then you can enroll in this course and जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, ठीक है। अगला एक क्वेश्चन पूछा था जो भी बहुत ही इजी था, अगर आपने क्वेश्चन देखा होगा, क्वेश्चन पढ़ा होगा तो तुरंत ही आप आंसर कर देंगे, ठीक है। सॉइल साइंस से मेजरली क्वेश्चंस आपके देखिए, सॉइल साइंस से क्वेश्चन था ये वाला कि what is formed from microbial decomposition in soil providing black brownish colour and improved soil. तो यहाँ आपको ये पूछ बोल रहा है कि कौन सा चीज आपका फॉर्म होता है बाय माइक्रोबियल डिकम्पोजिशन। जब आपके माइक्रोब से जो डिकम्पोज होता है, तो आपको पता है यहाँ पे देखिए आपका humus, soil texture, organic matter या सॉइल स्ट्रक्चर। तो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, आपका करेक्ट आंसर होगा ह्यूमस, ठीक है। सबसे बड़ा ह्यूमिफिकेशन का ही आपका मेजर जो डेफिनेशन है वो दिया हुआ है। आपका ब्लैक ब्राउनिश मास जो होता है, जो आपका सॉइल के अंदर प्रेजेंट होता है, वो क्या होता है, आपका ह्यूमस ही तो होता है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर ह्यूमस होगा, ठीक है। अब यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है कि the citrus species cultivated from seed. आपका देखिए ये क्वेश्चन जो है वो आपका बहुत ही स्पेशलाइज्ड क्वेश्चन है और बार प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में भी ये क्वेश्चन जनरली पूछा जा चुका है। तो यहाँ पूछा है कि आपकी सिट्रस स्पीशीज जो आपके सीड से कल्टिवेट होती है वो कौन सी है, तो आपकी acid lime will be the correct answer for this question. अगला क्वेश्चन पूछ रहा है एक question, it is developed from the axis of leaves and grow horizontally and the nodes of it is able to grow as an individual. तो आपको पता है कि लीफ के एक्सिस से अगर कोई चीज़ आपकी ग्रो कर रही है, अगर ये लाइन आपका दिया है कि एक्सिस ऑफ the leaf, तो आपको इजीली आप इसका आंसर कर सकते हैं कि वो रनर्स ही होगा। और रनर्स से क्या होता है, एक वेजिटेटिव प्रोपगेशन के लिए आपका रनर्स जो है वो यूज किया जाता है, ठीक है। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, maximum assistance in agri clinic and agri business centres scheme for a group of five members. तो मेनली आपका फाइनेंशियल जो असिस्टेंस है वो दिया जाता है आपके एग्री क्लिनिक और एग्री बिजनेस सेंटर्स के अंदर। अगर उसमें फाइव मेंबर्स है तो वो कितने का दिया जाता है, फिफ्टी लैक्स, सेवेंटी फाइव लैक्स, हंड्रेड लैक्स, फोर्टी लैक्स या फिर ट्वेंटी लैक्स। तो here the right answer will be hundred lakhs will be the correct answer. Okay, अगला क्वेश्चन पूछा है आपके एफपीओ और एफपीसीज, ठीक है, फार्मर प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशन जो होता है, ठीक है, assistance in priority sector lending. अगर आपका जो एफपीओज हैं वो कितना जो फंड है वो लेंड कर सकते हैं, उसके आपका एक क्वेश्चन था। तो अगला क्वेश्चन आपका ऑप्शन है zero point five crore, fifty lakhs, five crore, one crore या फिर टेन करोड़। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा Five crore will be the correct answer. ठीक है, आपके लाइंस जो होते हैं, क्वेश्चन जो फ्रेम किया जाता है वो लाइंस आपके अलग हो सकते हैं, ठीक है, बट जनरली जो मेजर आपका जो पूछा गया था, जो मेन जिस्ट था उस पूरे लाइंस का, वो यही था कि आपके एफपीओ और एफ एफपीसीज जो होते हैं वो कितना जो है आपका फाइनल फाइनेंशियल असिस्टेंस जो है वो लेंड कर सकते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर आपका फाइव करोड़ होगा। थर्टी फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, trees that grow where river and water meets meet sea water is. ठीक है, मतलब आपका जो रिवर वाटर है वो सी वाटर से मीट करता है, तो जनरली उस एरिया को आप एस्चुरीज कहते हैं, जहाँ पे वो आपका दो तीन रिवर्स जाती है, फ्रेश वाटर और मराइन वाटर आपका मिक्स होता है। तो वहाँ पे बोल रहा है कि वहाँ पे जनरली कौन से जो आपके ट्रीज होते हैं वो ग्रो होता है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, मैंग्रोव। ठीक है, mangrove forest will be the correct answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है scientific name of grass carp. ये एक फिश है आपकी, ठीक है, तो आपका ग्रास कार्प का जो साइंटिफिक नेम है वो क्या होगा। तो यहाँ पे आपने देखा होगा कि अगर देखिए जनरली जो फिशरीज जब आपने पढ़ी होगी तो बहुत सारे जो फिशेस के साइंटिफिक नेम है बहुत कॉम्प्लिकेटेड है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर सी होगा, टीनो फेरिनोगोडॉन आइडिला। ठीक है, तो टीनो फेरिनो फेरिनगोडॉन idaea will be the scientific name of grass carp. अब ये क्वेश्चन तो बहुत सिंपल था आपका, क्या कि hundred days rural employment guarantee scheme. ठीक है, आपकी लाइंस जो है वो आपकी कुछ और फॉर्म की गई थी, बट मेजर जिस्ट ये था कि आपका हंड्रेड डेज का आपको जो है रूरल गारंटी स्कीम, मतलब रूरल्स को, रूरल एरियाज में जो लोग हैं, यूथ हैं, उनको एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड करना, उनको फाइनेंशियल जो है असिस्टेंस प्रोवाइड करना, ठीक है, उनकी लाइवलीहुड को इम्प्रूव करना था। तो एक अनएम्प्लॉयमेंट को जो है रिमूव करने के लिए एक स्कीम लाई गई थी। तो आपको पता ही है इसका जो करेक्ट आंसर वो क्या होगा, मनरेगा, जो कि M G N R E G A will be the correct answer here. Okay, अब ये पूछ रहा है कि आपका मिनिमम जर्मिनेशन परसेंटेज जो आपके सर्टिफाइड सीड्स के अंदर होता है अनियन के, वो कितना होता है। तो आपका यहाँ पे जो राइट आंसर होगा वो आपका सेवेंटी परसेंट है। आपका देखिए ऑप्शंस अलग हो सकते हैं, बट आपका जो मिनिमम जर्मिनेशन परसेंटेज होता है सर्टिफाइड सीड्स ऑनियन का वो सेवेंटी परसेंट होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछ रहा है after harvesting make the fruit skin feel attractive consumer with the effect of ethylene gas degrades the chlorophyll. तो आपका देखिए इथाइलिन से आपका एक क्वेश्चन आपका पूछा गया, तो इसमें आपका राइपनिंग और डिग्रीनिंग दोनों क्वेश्चंस, दोनों में आप कंफ्यूज हो सकते हैं, बट जनरली आपका ये पूछ रहा है कि आपका क्लोरोफिल को डिग्रेड करना है। ठीक है, आप जो हार्वेस्ट करते हैं आपको स्किन को अट्रैक्टिंग की, आपको जब वो आपका ग्रीन कलर का रहता है तो जनरली जो कंज्यूमर्स जब उसमें कलर नहीं होता तो आपके कंज्यूमर्स जो होते हैं वो अट्रैक्ट नहीं होते, तो उसके लिए आपका इथाइलिन गैस यूज की जाती है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका डी ग्रीनिंग होगा, यानी उसके अंदर का जो ग्रीन जो पिगमेंट यानी क्लोरोफिल है उसको मैच्योर किया जाता है, तो आपका जो कलर है वो आपका चेंज होता है फ्रूट का। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर डी ग्रीनिंग होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन ये है कि आपका a process of paddy to prevent the breakage of grain during milling and enhance the nutrient is known as. तो आपको ये बताना है कि इसमें आपका राइट आंसर क्या होगा। तो देखिए जब आप आ, कोई भी जब मिलिंग कर रहे होते हैं, ठीक है, जो आप मिलिंग करते हैं राइस की, ठीक है, पैडी की, राइस की, ठीक है, तो आप उसके न्यूट्रिएंट्स को जब इनहांस करते हैं तो इसका आपका करेक्ट आंसर देखिए डीहस्किंग का मतलब तो मेनली आपको जो उसके स्ट्रॉज होते हैं उसको जो आपके राइस जो होता है वो पैडी से बाहर निकालना, वो डीहस्किंग होता है। क्लीनिंग ड्राइंग तो हो नहीं सकता, मिलिंग भी नहीं, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर पार बॉइलिंग होगा, पार बॉइलिंग ही करेक्ट आंसर होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है कि what is pulsing, pulsing क्या होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं storage of pulse, increase flower vase life, increase mango shelf life, increase vegetable storage. तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, increase flower vase life will be the correct answer. 41 number question क्या कह रहा है, which fungus cause soft rot and leakage of fruit juice drome fruit like peach, sweet potato, strawberries and tomato. तो ज़रा यहाँ देखिए कि अगर आप सॉफ्ट रॉट की बात करते हैं तो देखिए आपके जो ऑप्शंस दिए होते हैं ना वो आपको इसी तरह दिए गए थे कि आप कंफ्यूज हो। इरविनिया को जनरली आपने सॉफ्ट रॉट के लिए कहा होगा, लेकिन अगर आपने क्वेश्चन बहुत ध्यान से पढ़ा है तो यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा है भैया, फंगस पूछा है, ठीक है, फंगस पूछा है तो फंगस की वजह से आपका राइजोपस सही आंसर होगा। अगर फंगस क्वेश्चन में नहीं मेंशन होता तो आप इरविनिया कार्टोवोरा को आप जो है टिक कर सकते थे, ठीक है। आपकी इरविनिया स्पीशीज जो होती है वो जनरली आपके सॉफ्ट रॉट जो है वो कॉज करती है, चाहे आपको पोटैटो हो गया उसमें, ठीक है। लेकिन अगर फंगस की बात की जाए तो वो Rhizopus species will be the correct answer here, ठीक है। तो सिर्फ एक वर्ड की वजह से आपका आंसर जो है वो चेंज हुआ है, ठीक है। तो इसलिए बहुत ही ध्यान से आपको क्वेश्चंस को पढ़ना होता है बिना बिफोर टिकिंग the answers, क्योंकि आपके चार ऑप्शंस इरविनिया के दिए हुए हैं तो आप हो सकता है कंफ्यूज हो। और जनरली इरविनिया जो होता है वो सॉफ्ट रॉट कॉज करता भी है, but Erwinia is a bacteria not a fungus, okay. 42 number question क्या कह रहा है, when two pairs of allele of different characteristics are crossed the cross is known as. तो, तो बहुत ही इजी था आपका कि अगर दो अलग अलग पेयर ऑफ एलील्स हैं, दो अलग अलग कैरेक्टर्स आपके हैं, उनको अगर आप क्रॉस करते हैं तो, तो ये आपका इजी था कि ये आपका डाई हाइब्रिड क्रॉस है, ठीक है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स से। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है, एक बहुत ही आपका यूनिक क्वेश्चन था, it is a species of cactus that is native to Mexico, it is known for the white hairs like fibre that covers the stem and the areolas, also known as old man cactus, ठीक है। तो इसका answer generally most of the maximum students को पता ना भी हो या फिर पता हो भी सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो आपका ए होगा, सिफेलोसिरस सिनेलिस, ठीक है, will be the correct answer. इस कैक्टस का जो साइंटिफिक नेम है वो ये है, ठीक है।
अब फोर्टी फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, It is a product made from curd which is made from milk by using rennet enzyme and by adding starter, inoculating culture and removing moisture and pressing and cutting. तो यहाँ ये कह रहा है कि आपको जो है कर्ड से कौन सा चीज़ बनता है, तो यहाँ पे आपका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका चीज़, ठीक है। चीज़ जो है वो इससे बनता है, घी हो गया, बटर हो गया, योगर्ट हो गया, ये तो आपके कर्ड से नहीं बनते, क्योंकि आपका यहाँ पे मेजर आंसर जो होगा वो आपका चीज़ होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा है, larva that can diapause under 15 to 20 centimetres below the soil surface and cause complex defoliation, वो क्या होता है आपका, वो लार्वा कौन सा है जो कि आपका आपके सॉइल के अंदर जो है वो आपका सर्वाइव कर पाता है, ठीक है, डायपॉज कर पाता है, यानी कि आपका डॉर्मेंट स्टेज में रह पाता है। तो वो आपका राइट आंसर होगा red hairy caterpillar will be the correct answer for this question, ठीक है। देखिए जो क्वेश्चंस आपके आंसर जो यहाँ पे आपको लग रहा है कि गलत है या कुछ भी, तो वो आप लास्ट में आप पिन कर दीजिएगा, ठीक है। ये आपके वेरियस सोर्सेज जो है वो कलेक्ट किए गए हैं, तो जनरली ये सारे आपको जितने भी ऑलमोस्ट जितने आपके सिक्सटी क्वेश्चंस हैं वो आपके लिए लाए गए हैं। अगर आपको लग रहा है कि कोई ऑप्शन गलत है या किसी ऑप्शन में करेक्शन है तो आप उसको पिन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप पिन कर दीजिएगा अगर आपको लगता है कि वो सही है, क्योंकि बाकी स्टूडेंट से ही जो है क्वेश्चन आपके पूछे गए हैं, ठीक है। सो, आपके जितने भी क्वेश्चंस आपके बच्चों ने जो स्टूडेंट्स ने बताया उनसे ही आपके क्वेश्चंस पूछे गए और उसके बाद ही आपका ये क्वेश्चन जो है मैंने फ्रेम करके आपके सामने लेके आई हूँ, ठीक है। अगर आपको लगता है कि इसके अलावा भी कोई क्वेश्चन था एग्जाम में या आपके आ, कोई क्वेश्चन जो थे वो आपके एग्जाम में अलग इसकी लाइंस थी या ऑप्शंस अलग थे या इसका आंसर कुछ और होना चाहिए, क्योंकि देखिए सारे फील्ड की नॉलेज तो हर किसी को नहीं होती है। आपका लाइफ स्टॉक से क्वेश्चन है, फिशरीज से क्वेश्चन है, है ना। तो अगर आपको लगता है कि अगर कोई एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक सब्जेक्ट से जो है आंसर कुछ और है या फिर जो यहाँ पे आंसर गलत दिया गया या मैंने गलत बताया है, हो सकता है आपके आईबीपीएस में भी आपका आंसर क्या सही आएगा वो भी आपको नहीं पता, ठीक है। According to students also, according to the sources also, जो आंसर होता है वो भी आईबीपीएस जो है वो कंफर्म नहीं करता, आईबीपीएस अपने अकॉर्डिंग ही आपका आंसर जो है वो करेक्ट मानता है, ठीक है। तो काफ़ी थोड़ा कह सकते हो ट्रिकी क्वेश्चंस कह सकते हो कि सिंपल क्वेश्चंस ही थे बट उसकी जो फॉर्मेशन थी वो डिफिकल्ट थी, तो इसलिए एग्जाम में जो क्वेश्चंस है वो भी थोड़े डिफिकल्ट ही आए थे। तो डोंट वरी अबाउट this, ठीक है। आपने जो अगर आपने आंसर सही कमेंट किया तो फॉर श्योर आपको सही मार्क्स मिलेंगे, और अगर आपको लगता है कि कोई आंसर जो वो गलत डिस्कस किया गया है then you can pin that comment in the comment box, ताकि अगर फर्दर जो भी वीडियोस देखें तो उनको जो है वो चीज़ का करेक्ट रिस्पॉन्स मिल पाए, ठीक है। तो ये आपका अगला क्वेश्चन है, Power generated in the engine cylinder and received by piston without frictional losses. तो ये आपका पता है कि आपका राइट आंसर क्या होगा, आईएचपी यानी कि indicative horse power, brake horse power नहीं होगा, फ्रिक्शनल हॉर्स पावर भी नहीं होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर क्या होगा, indicative horse power will be the horse power will be the correct answer, ठीक है। देखिए आपके जो कई कई एक बार क्या होता है कि आपके जो है एग्रीकल्चर जो करंट अफेयर्स है उससे क्वेश्चन ज़्यादा रहते हैं, लेकिन इस बार एग्रीकल्चर करंट अफेयर्स से आपके क्वेश्चंस जो है वो बहुत कम थे, ठीक है, नहीं थे समझिए, एक तो क्वेश्चन हैं, ठीक है। लेकिन आप देखिए ये पैटर्न हर बार नहीं होता, कई एक बार आपका हो सकता है कि आपके जो इंजीनियरिंग से क्वेश्चंस नहीं रहते हैं, पर इस बार इंजीनियरिंग से क्वेश्चन भर आपको तीन चार क्वेश्चन आपको इंजीनियरिंग से देखने को मिले, ठीक है। कई बार पैथोलॉजी के क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछ लिए जाते हैं। तो आईबीपीएस अपना पैटर्न क्या रखेगा वो फिक्स नहीं होता, हर साल जो पैटर्न है वो चेंज होता है, पर फॉर श्योर आपके फर्टिलाइजर से एक क्वेश्चन हमेशा रहता है। इसके पहले यूरिया का आपका बैग का वेट कितना होता है वो क्वेश्चन पूछा है, उसके पहले ईयर में भी आपका यूरिया से एक क्वेश्चन पूछा था। हालांकि इस बार यूरिया से जो क्वेश्चन था वो काफ़ी सिंपल था कि कौन सा अमाइड फर्टिलाइजर है, तो आप इजीली आंसर कर सकते थे। तो आपका देखिए क्वेश्चन का जो पैटर्न है, कोई क्वेश्चन बहुत सिंपल होता है बट उसके सेंटेंस फ्रेमवर्क इतनी कॉम्प्लेक्स होती है कि आपको पढ़ के कंफ्यूजन लगता है। और उसके पहले आप देखिए जो सॉफ्ट रॉट वाला क्वेश्चन था उसमें बस एक फंगस वर्ड अगर आपने ध्यान नहीं दिया होता तो आप इरविनिया फटाक से टिक करके आ जाते। ये तुरंत आपको सॉफ्ट रॉट दिखता और इरविनिया आपको दिखाई देता है, इरविनिया कार्टोवोरा, तो आप इरविनिया कार्टोवोरा भी टिक कर सकते थे। बट यहाँ अगर हम देखेंगे कि आपको क्वेश्चंस बहुत ही शांति से पढ़ना होता है। अगला क्वेश्चन क्या है, what is the process by which the cow eats the food and bring back from stomach and regurgitates previously consumed field and chew further. तो आपको पता होता है कि आपके जो काउज होते हैं, जितने भी मिल्च कैटल होते हैं, उनको आप क्या कहते हैं, रूमिनेंट्स कहते हैं, उनके अंदर रूमेंट्स प्रेजेंट होता है। तो ये जो प्रोसेस होता है जो आपको वापस वो लोग च्यू करते रहते हैं बार बार, उसको आप र्यूमिनेशन कहते हैं, ठीक है। जुगाली, जैसे हिंदी में आप जुगाली कहते हैं ना, तो यहाँ पे जो आपका सही आंसर होगा वो र्यूमिनेशन होगा, ठीक है। 48 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, main part of engine where ignition of gas and mixture of oil and air takes place, gas gets gas gets sufficiently placed to mix air by which engine can produce more power. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, बहुत ही आपका घुमा के पूरा का पूरा प्रोसेस बता दिया गया है। मेनली यही है कि आपका जो है ऑयल एयर को मिक्स करने का काम था जिससे आपके इंजन का पावर जो है डेवलप हो सके। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, cylinder will be the correct answer. Simple भी पूछ सकता था लेकिन पूरा घुमा के आपका पूछा गया है। देखिए आपका अगन इंजीनियरिंग का एक और क्वेश्चन है आपके सामने। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, रामसर वाटर शेड इक्वेशन, जो कि आपका Q equals to C I A है, जिसमें आपका Q जो होता है वो आपका पीक डिस्चार्ज है, I है आपका इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल, A जो होता है आपका ड्रेनेज एरिया है। तो आपको बताना है C क्या है, ठीक है। अगर आपने ये पूरा का पूरा क्वेश्चन जो इक्वेशन है वो पढ़ा होगा तो ईजिली आप आंसर कर सकते हैं, अगर नहीं पढ़ा होगा तो आप अगर आप रैंडमली तुक्का लगाते तो मे भी सही हो भी सकता है, बट अगर आपको इक्वेशन पता होगा तो ईजिली आप बता देंगे कि सी क्या है, आपका रन ऑफ कोफिशिएंट है। ड्रेनेज कोफिशिएंट दिया है, वाटर शेड कोफिशिएंट दिया हुआ है, इरोडेबिलिटी कोफिशिएंट दिया हुआ है, डिस्पर्सल कोफिशिएंट दिया हुआ है, तो एक कांस्टेंट तो है ये, ठीक है। सी जो है वो आपका एक कांस्टेंट है। ये बाकी चीज़ें जो आपका ड्रेनेज एरिया होगा वो भी आपका क्या होता है, मैनिपुलेट होता है, इंटेंसिटी ऑफ रेनफॉल भी मैनिपुलेट होते रहती है, आपका पीक डिस्चार्ज भी मैनिपुलेट हो सकता है, लेकिन कांस्टेंट जो होते हैं वो हमेशा सिमिलर होते हैं, यानी कि एक पर्टिकुलर उसका फिगर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर होगा, सी का करेक्ट आंसर क्या है आपका, run off coefficient will be the correct answer for this question. अब यहाँ अगला क्वेश्चन पूछा है, hormone that is involve in making of glycogen to glucose. तो आपको बताना है कि जो ग्लाइकोजन प्रेजेंट होता है, जो ह्यूमंस के अंदर जो आपका स्टार्च होता है, जो भी ग्लूकोज होता है, वो स्टोर्ड फॉर्म में किस में रहता है, आपके ग्लाइकोजन के फॉर्म में होता है। और वो स्टोर्ड फॉर्म से वापस अगर आपको ग्लूकोज बनाना है तो उसके लिए कौन सा हार्मोन आपका रिक्वायर्ड होता है, आपका ग्लूकाजन, टेस्टोस्टेरोन, प्रोजेस्टेरोन, इंसुलिन या फिर सोमैटोट्रोफिन। हो सकता है ऑप्शंस कुछ और भी होंगे, लेकिन यहाँ पे आपका राइट आंसर होगा glucagon will be the correct answer. Gen मतलब जेनेसिस, तो यानी कि ग्लूकोज का जेनेसिस जो हो रहा है जिससे, तो glucagen glucagon will be the correct answer. 51 number question क्या कह रहा है, the son of lignin and polysaccharides that are not digestible digested by the endogenous secretion of digestive tracts. तो आपको ये बताना है कि कौन सी जो चीज़ है वो आपके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट्स यानी कि आपका जो डाइजेशन प्रोसेस है उसमें डाइजेस्ट नहीं हो पाती। आपका disaccharide, crude fibre, lipids, monosaccharide या फिर स्टार्च। तो आपको यहाँ पे बताना होगा कि क्या चीज़ जो है वो आपका डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। अगर आप देखेंगे डाइसैकेराइड, मोनोसैकेराइड, स्टार्च हो गया, लिपिड्स हो गए, ये सारे ही आपका जो है आपका या तो आपके स्टोमक में जो है वो आपका डाइजेस्ट होगा, या पेनक्रियाज में, या फिर फाइनली आपके स्मॉल इंटेस्टाइन में। बट यहाँ पे जो क्रूड फाइबर्स होता है वो जनरली आपके एंडोजेनस सिक्रेशन जो होता है आपके <clears throat> डाइजेस्टिव ट्रैक्ट से, उससे आपका जो है वो डाइजेस्ट नहीं होता, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछ रहा है which fin fish contributes maximum to the global aquaculture. देखिए तो इसमें अगर आपने देखा होगा कि हो सकता है आपके ऑप्शंस अलग अलग हों, बट अगर आप अमाउंट यानी कि क्वांटिटी की बात करें तो उसके अंदर जो आपका सही आंसर होगा, कई जगह पे आपको कई वीडियोस में आपको ग्रास कार्प भी आंसर बताया जा रहा होगा, I don't know whether वो ऑप्शन में था, लेकिन अगर ऑप्शन में एंकोविटा था तो एंकोविटा ही करेक्ट आंसर होगा, क्योंकि एंकोविटा से ज़्यादा प्रोडक्शन किसी भी फिन फिश का नहीं है, ग्रास कार्प का भी नहीं, ठीक है। अगर आपका ग्रास कार्प ऑप्शन में था भी और एंकोविटा भी था तो भी आपका करेक्ट आंसर जो होगा वो आपका एंकोविटा ही होगा, सबसे ज़्यादा प्रोडक्शन इसका ही है, ठीक है।
यहाँ पे combine harvest the ratio of reel peripheral speed to forward speed, यानी कि reel speed index should be normally in the range of, तो आपका 1.25 to 1.50 will be the correct answer. ये क्वेश्चन आपका पूछा गया था organisation under UN which gives data on food production, consumption and hunger related information. तो आपको ये बताना है कि आपका जो आ, कौन सा आपका जो यूनिट है, यानी कि कौन सा आपका जो ऑर्गेनाइजेशन है जो कि आपका हंगर इंडेक्स बताता है, आपका कितना फूड जो है वो कंज्यूम किया गया, कहाँ पे आपका जो है फूड का जो है डेफिशिएंट था, तो वो आपका कौन बता, जनरली यूनाइटेड नेशंस के बारे में अगर बताया जा रहा है तो आपका अपेडा जो हो गया, क्रीडा, एफएसआई, इस ये तो नहीं बताते, आपके एफएओ बताता है, यानी कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो होता है वो आपका बताता है कि कैसा आपका जो है फूड कंजम्पशन है, हंगर इंडेक्स क्या है उसके बारे में, ठीक है। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, F A O will be the correct answer here. अगला क्वेश्चन पूछ रहा है viral infection where the leaves converted to pale yellow, tip start reeling centres and plant show stunted growth and leaf shedding is the symptom of. तो यहाँ आपको बता रहा है कि आपके जब वायरस का इन्फेक्शन होता है, जब आपके वायरस का इन्फेक्शन होता है और तब जब आपके लीव्स में येलो पेल आना शुरू होता है और आपके उसके सेंटर में आपको एक रीलिंग सेंटर देखने को मिलता है, आपका प्लांट स्टंटेड ग्रोथ शो करता है, तो वो सिम्टम किसका है, नेक्रोसिस का है, विल्टिंग का है, ब्लाइट का है, फिर रिंग स्पॉट का है। तो क्वेश्चन ये आपका answer I don't know IBPS किस चीज़ को करेक्ट मानेगा, बट जनरली अगर आप ब्लाइट, विल्ट और नेक्रोसिस की बात करें तो वायरल इन्फेक्शन से ये नहीं होते। जनरली आपके जो रिंग स्पॉट होता है वो आपका करेक्ट आंसर हो सकता है, हो सकता है ब्लाइट भी कहीं कहीं देखा जा सकता है, बट विल्ट और नेक्रोसिस नहीं होगा। आ, आपका ऑप्शन जो है वो ब्लाइट या रिंग स्पॉट के अंदर ही कुछ होना चाहिए, but according to me it should be ring spot. Okay, 56 number question क्या कह रहा है, A type of forest which is generally nature organized from seed can be, or can be copied, तो इसको आप क्या कहते हैं, हाई क्लास फॉरेस्ट कहते हैं, ठीक है। शायद ये क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया है। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, 57 नंबर क्वेश्चन कह रहा है the chromosome number in rye, rye के अंदर जो आपका क्रोमोसोम नंबर है वो कितना होता है। अगर आपने आंसर कमेंट किया होगा तो अच्छी बात है। 14 जो होता है वो क्रोमोसोम नंबर होता है किसका, राई का, ठीक है। 58 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following is disadvantage of sexual propagation. आपको ये बताना है कि कौन सा आपका डिसएडवांटेज है आपके सेक्सुअल प्रोपोगेशन का। तो यहाँ पे देखेंगे the plant raised long life, they have long viability and more disease resistance, not true to type, create variability. तो यहाँ पे आपको पता है कि अगर आपका सेक्सुअल प्रोपोगेशन होगा तो आपके प्लांट्स में कोई ना कोई आपको जेनेटिक वेरिएबिलिटी देखने को मिलेगी। तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा not true to type will be the correct answer for this question. 59 number question क्या कह रहा है, the process of removal of stamen और एंथर और killing pollens of the flowers without the female reproductive organ is known as. तो आपको पता है कि अगर आपको स्टेमन या एंथर का रिमूवल आप कर रहे हैं तो उसका जो आंसर, उसका जो प्रोसेस है उसको आप क्या कहेंगे, इमास्कुलेशन कहेंगे, ठीक है।
एक क्वेश्चन आपका पूछा गया था सेल्फ हेल्प ग्रुप से, ठीक है। तो रिजॉल्विंग फंड अंत्योदय आपका जो D A N R L M है आपका स्कीम है, ministry of rural development would provide resolving fund, RF provide करता to support the to self help group in existence for maximum period of 3 to 6 months and they follow Panch Sutras. Only such self help group that have not received any resolving fund earlier would be provided with RF with a minimum, यानी कितना आपका रिजॉल्विंग फंड आपको प्रोवाइड किया जाएगा और मैक्सिमम कितना रिजॉल्विंग फंड जो है आपको प्रोवाइड किया जाता है जिनको पहले कोई रिजॉल्विंग फंड नहीं मिला है। तो और ये मेनली आपको रिजॉल्विंग फंड दिया क्यों जा रहा है, आपके जो सेल्फ हेल्प ग्रुप है उनको, उनकी जो है आपका इंस्टीट्यूशनल स्ट्रेंथ अप करने के लिए, उनका फाइनेंशियली उनको सपोर्ट करने के लिए। तो आपको बताना है कि मिनिमम कितना था और मैक्सिमम कितना था। तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग जो है वो आपका सही आंसर होगा टेन थाउजेंड से फिफ्टीन थाउजेंड जो है आपका रिजॉल्विंग फंड जो होता है वो आपका प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। तो ये सिक्सटी क्वेश्चन थे, ठीक है। अगर आपको लगता है एग्जाम में कोई और क्वेश्चन पूछा गया था, कोई और क्वेश्चन भी आया था इसके अलावा, ठीक है, क्योंकि देखिए आप ये क्वेश्चन सारे मेमोरी बेस्ड हैं, हो सकता है कल तक आपको याद भी होंगे, एग्जाम देके आप आए होंगे आपको याद भी होंगे, आपको आज वो क्वेश्चंस भी याद ना हो, कुछ क्वेश्चन आपके दिमाग से खुद भी स्किप कर जाएं, ठीक है। तो स्टूडेंट से ही और बाकी अदर सोर्सेज से ही आपके क्वेश्चन जो है इकट्ठा करे गए थे। अगर इसके अलावा भी कोई और क्वेश्चन होता है तो आप उसको पिन कर दीजिएगा कॉमेंट में, ठीक है। और उसके बाद आप अगर आपको लगता है कि आंसर्स भी कुछ और हो सकते थे या इसका आंसर भी कोई और होगा तो भी आप कमेंट बॉक्स में इसको पिन कर सकते हैं, ठीक है। तो जनरली जो मैक्सिमम क्वेश्चन थे वो यही थे आपके, हो सकता है एक दो क्वेश्चन आपके रिपीट हुए हों या एक दो क्वेश्चन आपके नहीं बताए गए हों, तो वो आप आंसर कमेंट में कर सकते हैं, ठीक है। आपको इसके लिए आपको परेशान होने की जरूरत नहीं, आपने एग्जाम दिया है, आपको एग्जाम देना है, आपको आगे भी प्रिपरेशन करनी, जिन, जिनका एग्जाम अच्छा गया है all the best for them also, और जो आगे भी प्रिपेयर करेंगे उनको भी एक आपका एनालिसिस मिल जाए, इसके लिए ही जनरली ये वीडियो लाई गई थी। आप देख सकते हैं कि जनरली हर बार क्या होता है, क्वेश्चंस आपके मॉडरेट ही रहते हैं, बट उनका जो फ्रेमिंग होता है वो ज़्यादा कम, किसी सब्जेक्ट से कभी ज़्यादा होता है, किसी से कम होता है। इस बार आपका करंट अफेयर्स से क्वेश्चंस कम थे, हो सकता है अगली बार ज़्यादा हो। तो इसलिए आपको क्या करना है कि आपका एक जो है किसी भी सब्जेक्ट में आपको मास्टर्स हासिल नहीं करनी है, हर सब्जेक्ट का आपको ओवरऑल नॉलेज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो रिफाइंड कंटेंट है उसको आप पढ़िए, ठीक है। आप जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर हैं उनको एनालाइज कीजिए, तब आप प्रिपरेशन करेंगे तो आप इजीली AFO का मेंस जो है वो आप क्वालिफाई कर लेंगे। और अगर आप कट ऑफ वगैरह की बात करते हैं तो अभी कट ऑफ वगैरह कुछ क्लियर है नहीं इसका, अगर जैसे कुछ क्लियर होता है उसकी वीडियो भी आपको अपलोड कर दी जाएगी। जनरली थर्टी फाइव टू फोर्टी five के बीच में आपका जो कट ऑफ है होना चाहिए। अगर इसके अलावा बाकी अगर कट ऑफ के से रिलेटेड आपकी जो एनालिसिस है उसकी वीडियो भी अपलोड कर दी जाएगी। तो यहाँ अगर आप देखिए कि अगर आप agriculture insurance company of India के लिए आज जैसे इसकी वैकेंसी आई है मैनेजमेंट ट्रेनिंग की, ठीक है, अगर आप उसकी काफ़ी अच्छी आपकी सैलरी है, अगर आप उसके लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आपके लिए लाया गया है कंप्लीट कोर्स जिसमें आपका 250 आवर्स वीडियो क्लासेस आपको प्रोवाइड किया जाएगा, यानी काफ़ी अच्छा कंटेंट जो आपका काफ़ी अच्छा पोर्शन जो है वो कवर कर दिया जाएगा। लाइव और रिकॉर्डेड वीडियो लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, जीएस की ई बुक मिल जाएगी, मॉक टेस्ट मिल जाएगा, ठीक है।
ऑब्जेक्टिव और डिस्क्रिप्टिव, डिस्क्रिप्टिव पेपर का, special live classes for English and descriptive papers, ठीक है, प्रीवियस ईयर पेपर्स मिल जाएंगे और इंटरव्यू गाइडेंस मिल जाएगा, ठीक है। तो आप अगर agriculture insurance company of India के अगर आप मैनेजमेंट ट्रेनिंग के लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो ये काफ़ी अच्छा आपके पास ऑप्शन है। अगर आप प्रिपेयर करना चाहते हैं, काफ़ी अच्छी सैलरी होती है, जॉब भी काफ़ी अच्छी है, ठीक है। तो अगर आप इसके लिए प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप इस कोर्स में इनरोल कर सकते हैं। और इस कोर्स की जो प्राइस है वो कितनी आपकी 2700 रुपीज़ है। तो 2700 रुपीज़ बहुत ही कॉस्ट इफेक्टिव प्राइस है, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस है जिस पे आपको, जिस पे आप जो है इस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर कर सकते हैं। तो अगर आपको एग्ज़ाम में प्रिपेयर करना है तो इस पर आप इनरोल कर सकते हैं। इसकी जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, तो वहाँ पर जाके आप जो है इनरोल कर सकते हैं, ठीक है। So this was the questions which are asked in AFO mains, ठीक है। तो आपने I hope आपका एग्ज़ाम अच्छा ही गया होगा, ठीक है। अगर अदर मैंने पहले ही बताया कि कोई और क्वेश्चन हो, कोई और करेक्शन हो तो आप उसको प्लीज़ कमेंट में पिन कर दीजिए। तो जितना हो सकता था, जितना शॉर्टलिस्ट हो सकता था, उतने क्वेश्चंस आपके सामने लाए गए हैं, ठीक है। So till.